Hello student, welcome to my channel Ajab Gajab English. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किसका? cbse class 10th की इंग्लिश को जो बुक है जिसका नाम है फुटप्रिंट विदाउट फीट, इसमें जितने भी चैप्टर हैं ना उन सभी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं वो सारे आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। और आज के वीडियो में हम कवर करेंगे शॉर्ट क्वेश्चन, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन जो आते हैं एग्जाम में वहाँ पे वर्ड लिमिट लिखा होता है कि 20 से 30 वर्ड में लिखो, और बच्चे जो हैं वो वर्ड लिमिट जो होता है उसे एक्सीड कर जाते हैं, जिसकी वजह से उनके नंबर कट जाते हैं। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से आपने आंसर्स को लिखना है वर्ड लिमिट के अंदर, ठीक है। तो चलिए वीडियो को आज हम स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलना, लेकिन अच्छा लगे तभी करना, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी के क्वेश्चन आंसर, ठीक है। ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी जो है, ठीक है, उसका जो पहला क्वेश्चन है ध्यान से देखो क्या कहता है कि मिसेस पम्फेरी जो है, ठीक है, why Mrs Pumphrey is worried about Tricki, कि ट्रिकी के लिए, जो ट्रिकी कौन है, डॉग है मिसेस पम्फेरी का, उसके लिए वरिड क्यों थी, क्यों वरिड थी भाई आपको पता ही है क्यों, क्योंकि वो कुछ भी नहीं खा रहा था, इवन जो उसकी फेवरेट डिशेस थी वो भी खाने के लिए अवॉइड कर रहा था और अपने कारपेट पे लेटा हुआ था और पेंटिंग भी कर रहा था। I hope it is clear. आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी लेते जाना, ठीक है, ताकि आपको पता लग जाएगा कि आपने आंसर कैसे लिखना है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए क्या कहता है, वाई मिसेस पम्फेरी, ठीक है, क्यों Mrs Pumphrey thought that the dog recovery is a triumph of surgery, कि मिसेस पम्फेरी को ऐसा क्यों लगता है कि जो डॉग की रिकवरी है ना वो ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी है, विक्ट्री है, ऐसा क्यों लगता है, क्यों ऐसा लगता है? देखो because in just 2 week, 2 हफ्तों में ही जो हमारा ट्रिकी है, ठीक है, वो एक लेजी डॉग था और आज वो कैसा बन गया था, हार्ड मसल्ड डॉग बन गया था। इसकी वजह से ही जो हमारी मिसेस पम्फेरी है उनको ये लगता है कि डॉग की जो रिकवरी है वो एक्चुअल में क्या है, अ ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी है। I hope it is clear. चलिए तीसरा क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है, डू यू थिंक, क्या आपको लगता है Tricki was happy to go home? Obvious सी बात है, यस, हमें पक्का ही ऐसा लगता है। कैसे आपको पता चला? क्योंकि वो सीधा क्या करता है, नरेटर जो हमारे जेम्स हीरियट हैं उनके बाहों में से सीधा जंप किसके ऊपर कर जाता है, मिसेस पम्फेरी की गोद में चला जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, हमें यही पता लग गया ना कि ट्रिकी जो है बहुत ज़्यादा खुश है अपने घर जाने के लिए। आई होप कि समझ आ गया होगा, स्क्रीनशॉट लेना आपको हेल्प हो जाएगी।
अब देख लीजिए the thief story. Thief story Anil और हरी सिंह वाली स्टोरी है, याद आ गया होगा, कल मैंने रिवीजन भी करवाई थी, जिसने नहीं देखा वो वो वाली वीडियो जाकर भी देख लेना, डे 58 वाली है, ठीक है बच्चे। चलो अब पहला क्वेश्चन देखो, why Hari Singh thought that Anil job was queer. ठीक है, हरी सिंह को ऐसा क्यों लगता है कि अनिल का जॉब जो है ना फालतू है या उसे समझ में नहीं आता है कि वो करता क्या है। देखो ऐसा उसे इसलिए लगता है कि अनिल जो है, ठीक है, वो मैगजीन के लिए लिखता है, ठीक है, उसके बाद वो लिखता है ताकि उसको थोड़े बहुत पैसे मिल जाए, मतलब क्या उसकी परमानेंट जॉब नहीं है, ठीक है ना, वो एक फ्रीलांसर है, काम करता है, उसे पैसे मिल जाते हैं, कहीं पर उसकी परमानेंट जॉब नहीं है। तो हरी सिंह जो है उसे समझ में नहीं आता होता है कि अरे यार ये बंदा करता क्या है, इसके पास कभी पैसे होते हैं कभी नहीं होते हैं, तो मैं चोरी कैसे करूँगा। आगे बात समझ में। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो क्या कहता है, इन व्हाट वे, ठीक है, in what way the thief think Anil will react to the theft. जो हमारा हरी सिंह है, जो हमारा चोर है, वो क्या सोचता है कि जब अनिल को पता लगेगा, ठीक है, कि आ, मेरे घर पे चोरी हुई है और चोर कौन है, हरी सिंह है, तो वो किस तरीके से रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर पॉइंट ऑफ व्यू दिया जा रहा है थीफ का, चोर का ही पॉइंट ऑफ व्यू दिया जा रहा है। क्या बताया जाता है, एज पर द थीफ, ठीक है, on discovering the theft Anil face would show slight touch of sadness, ठीक है, कि जो अनिल का फेस है उसके ऊपर मुझे क्या देखने को मिलेगा, सैडनेस देखने को मिलेगा। और वो जो सैडनेस होगी उसका रीज़न पैसा नहीं होगा, लॉस ऑफ मनी नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, लॉस ऑफ ट्रस्ट। क्योंकि जो अनिल है वो हरी सिंह पे बहुत ज़्यादा भरोसा करता है, तो अगर हरी सिंह उसके पैसे लेकर भाग जाता है ना बच्चे, तो उसे इस बात का दुख नहीं होगा कि अरे मेरे पैसे चोरी हो गए, बल्कि उसे इस बात का दुख होगा कि मेरा जो भरोसा था वो आज टूट गया। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कहा जाता है, do you think that Anil realises that he has been robbed. आपको क्या लगता है कि अनिल को ये पता लग जाता है कि उसकी जो घर में चोरी हो गई है, ठीक है, उसके साथ मतलब उसके पैसे जो हैं वो चोरी कर लिए गए हैं, उसके साथ विश्वासघात हुआ है, ऐसा कुछ है? तो आपका आंसर क्या बनेगा, येस, ठीक है, अनिल को पता लग जाता है, ठीक है, अनिल को रियलाइज़ हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि जो पैसे हरी सिंह ने वापस किए थे वो गीले थे। क्यों? क्योंकि बारिश में रात भर हरी सिंह पार्क में बैठा हुआ था, इसकी वजह से पैसे जो है वो क्या हो गए थे, वेट हो गए थे। आई होप कि समझ आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। बाद में जब आप आंसर लिखना ना तो इसकी हेल्प से आप आंसर लिख पाओगे। अब आप खुद बताओ, छोटे-छोटे आंसर्स मैं इस वजह से बता रही हूँ आपको क्योंकि वर्ड लिमिट के अंदर ही हमने लिखना है, क्योंकि जब हम वर्ड लिमिट से ज़्यादा लिखते हैं तो हमारे मार्क्स जो है ओवर वर्ड की वजह से भी कट जाते हैं। आई बात समझ में? चले अब जो तीसरा चैप्टर है उसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं।
ध्यान से समझते जाना। मिडनाइट विजिटर, ठीक है, कौन कौन था मेन कैरेक्टर फटाफट बताओ। एक तो फाउलर था, ऑजबल था, ठीक है, और तीसरा कौन था, मैक्स था, ठीक है। यही तीन कैरेक्टर थे ना, दो तो सीक्रेट एजेंट हैं और एक कौन है, राइटर है, ठीक है। अब सबसे पहला क्वेश्चन देखो क्या कहता है, हु इज फाउलर. फाउलर कौन था जी, फटाफट बताओ, फाउलर कौन था, राइटर था बाय प्रोफेशन, ठीक है। उसके बाद देखो क्या कहता है, mention his first authentic thrill of the day, ठीक है, वो चीज़ हमें मेंशन करनी है। तो क्या कहता है कि फर्स्ट थ्रिल कौन सा था, जब वो when he saw a man in Ausable room pointing a pistol toward Ausable and himself, ठीक है। जब वो ऑजिबल के रूम में जाता है तो वो क्या देखता है कि ऑजिबल के रूम में ऑलरेडी एक बंदा है और उसके हाथ में पिस्टल है, और जब पिस्टल की नोक पर कौन था, ऑजिबल और फाउलर दोनों थे, तो वो सबसे बड़ी चीज़ थी और एक तरीके से आप कह सकते हो कि इसका फर्स्ट ऑथेंटिक थ्रिल था, ठीक है। आई होप कि समझ आ गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए। सेकंड क्वेश्चन क्या है, how Ausable says he got in. अब देखो ही यहाँ पे क्या है, जो मैक्स जो दूसरा सीक्रेट एजेंट है ना उसके बारे में बात करी जा रही है कि किस तरीके से, ठीक है, ऑजबल ने कहा कि ये जो मैक्स है ना वो अंदर कैसे आया होगा। तो अकॉर्डिंग टू ऑजबल, ऑजबल के अकॉर्डिंग बताना है कि उसे क्या लगा कि जो मैक्स है ना वो कैसे आया होगा, बालकनी से आया होगा। जो हमारे उसके रूम में ना जो बालकनी थी, होटल के रूम में बालकनी थी, उस बालकनी के थ्रू जो मैक्स है वो ऑजबल के रूम में आया होगा। और फिर वो आगे क्या कहता है कि इस महीने में ना ये दूसरी बार हुआ है कि मेरे रूम में कोई बालकनी से आ गया है। ये किसका पॉइंट ऑफ व्यू दिखाया जा रहा है हमें, ऑजबल का पॉइंट ऑफ व्यू दिखाया जा रहा है। आई होप कि समझ आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लो, आपको हेल्प होती रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए question number three. Question number three में है, देखो बहुत बड़ा क्वेश्चन है लेकिन आप उसको ना ध्यान से समझो। क्या कहता है, how Ausable manage to make Max believe that there is a balcony, ठीक है। क्या कहता है कि ऑजिबल ने कैसे मतलब मैनेज किया कि मैक्स इस चीज़ पर विश्वास कर ले कि बालकनी जो है वो अटैच है, ठीक है। उसके बाद बताना है कि उसने क्या-क्या डिस्क्रिप्शन दी, ठीक है, और किस तरीके से उसने अपनी स्टोरी को कन्विंसिंग स्टोरी बनाई। कन्विंसिंग स्टोरी का मतलब क्या है, जिस पे आप भरोसा कर सको, ठीक है। तो ऑजिबल ने देखो क्या किया, एक कन्विंसिंग स्टोरी बनाई, ठीक है, और उसने क्या बोला कि मेरे जो रूम है उसके साथ बालकनी अटैच है, ठीक है, और इस बालकनी की हेल्प से इस महीने में ही दो बार ऐसा हो चुका है कि मेरे कमरे में कोई बंदा आ गया है। आई बात समझ में? फिर देखो वो क्या कहता है, मैक्स को ये बताता है कि जो ये रूम है, जिस रूम में अभी मैं रह रहा हूँ ना, ये पहले बहुत बड़ा रूम था और उसकी वजह से बालकनी थी, और अभी उस रूम में क्या है, उस रूम को डिवाइड करके दो बना दिया गया है, इस वजह से ये जो बालकनी है इधर वाले कमरे के साथ लग रही है। मतलब क्या मैं यहाँ पे बताती हूँ, देखो बच्चे, जैसे मान लो इतना बड़ा एक रूम था, ठीक है, और ये थी इसकी बालकनी, ठीक है। अब जो रूम है इसको दो टुकड़े में बना दिया, तो ये बालकनी यहाँ पर आ गई ना, एक बालकनी यहाँ पर भी आ गए। तो मतलब इस तरीके की स्टोरी जो है ऑजबल ने क्रिएट करी, किसके सामने, मैक्स के सामने, ताकि उसे पूरी तरीके से ये भरोसा हो जाए कि यहाँ पर इस खिड़की के दूसरी तरफ बालकनी है, और उसी की हेल्प से वो अपनी और फाउलर की जान बचा लेता है। आई बात समझ में? चलिए अब जो हमारा फोर्थ चैप्टर है, अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट, ठीक है, डोरिस हैनबी वाला, जो चोर वो होता नहीं है बट पकड़ा जाता है, ठीक है ना, उसका जो क्वेश्चन आंसर है शॉर्ट, वो भी हम डिस्कस कर लेता है। तो क्या कहता है, what Doris Hanby likes to collect. Doris Hanby को क्या अच्छा लगता था इकट्ठे करना, एक्सपेंसिव एंड रेयर बुक। आगे ना बात समझ में। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखिए, Who do you think is the real culprit in the story? ये पूरी स्टोरी में एक्चुअल कल्प्रिट कौन है, फटाफट बताओ। एक्चुअल जो दोषी है वो कौन है? तो एक्चुअल कल्प्रिट कौन है? वो औरत है जो ये बता रही थी डोरिस हैनबी को कि मैं इस फैमिली की मेंबर हूँ, और उसने क्या किया, डोरिस हैनबी को बेवकूफ़ बनाया और सारी ज्वेलरी लेकर वहाँ से भाग गई। आगे बात समझ में? आप स्क्रीनशॉट ले लो, आपको हेल्प हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, Did you start suspecting before the end of the story that the lady was not the person Horace Danby took her to be? मतलब क्या क्वेश्चन समझो कि क्या आपको पहले थोड़ा बहुत शक हो गया था कि ये जो लड़की है, ये जो औरत है इस स्टोरी में, वो एक्चुअल वो औरत नहीं है जो हॉरेस डैनबी उसे समझ रहा है। हॉरेस डैनबी उसे क्या समझ रहा था कि ये जो औरत है वो कौन है, ऑनर है इस घर की। तो क्या आपको इसके बारे में जानकारी थी? तो ऑब्वियस ही बात है, हमें पता तो लग ही गया था, ठीक है, एंड होने से पहले। कैसे पता लग गया था? क्योंकि इसने क्या किया, ये बहुत ही काम थी। अगर कोई भी बंदा है और आपके घर में चोर आ जाए तो आपका रिएक्शन काम नहीं हो सकता, आप घबरा जाओगे। बट ये लेडी बहुत ज़्यादा काम थी, ठीक है। इवन उसने ये बोला कि मैं पुलिस को फ़ोन नहीं करूँगी, ठीक है, तुम मेरी जो ज्वेलरी है वो निकाल दो। तो अगर हॉरेस डैनबी थोड़ा सा दिमाग लगा लेता तो उसे पता लग जाता कि वो भी कौन है, एक चोर है। आई बात समझ में? आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लो, तुम्हें क्लियर हो जाएगा और हेल्प भी हो जाएगी।
चलिए अब हम फिफ्थ जो चैप्टर है हमारा फुटप्रिंट विदाउट फीट, इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। सो सबसे पहला क्वेश्चन देखो कि इनविजिबल मैन किस तरीके से विजिबल बनता है। तो कौन है इनविजिबल मैन, फटाफट नाम बताओ। And the name is Griffin. तो क्या कहता है कि ग्रिफिन जो है तब तक इनविजिबल रहता है जब तक उसके पैर जो हैं वो कीचड़ में नहीं पड़ जाते, ठीक है। जब उसके पैर कीचड़ में पड़ जाते हैं और तो उसकी वजह से फुटप्रिंट्स बनना शुरू हो जाते हैं, और वो जो फुटप्रिंट्स होते हैं ना वो दो बॉयज़ देखते हैं, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं कि अरे यहाँ पे कोई बंदा तो दिख नहीं रहा, लेकिन ये फुटप्रिंट किसके हैं, ठीक है। फिर वो उसको फॉलो करते हैं, लेकिन धीरे धीरे जाके जो ये फुटप्रिंट है वो भी ख़त्म हो जाते हैं। आई बात समझ में? अब देखो क्या होता है, ग्रिफिन जो है, क्योंकि आपको पता है कि दिसंबर का मंथ है, लंदन में बहुत ज़्यादा ठंड हो रही थी, ठीक है, तो वो क्या करता है, एक स्टोर के अंदर घुस जाता है ताकि उसे कुछ गर्म कपड़े मिल जाएं, ठीक है। और वो घुसता कब है, जब स्टोर जो है वो बंद होने वाला होता है, और वो अंदर जाके अपने आप के ऊपर, मतलब सीधी सी बात है, वो कपड़े पहन लेता है, वो शूज़ पहन लेता है, ओवर कोट पहन लेता है, ठीक है, इवन हैट भी लगा लेता है, ठीक है। उसके बाद जब उस, देखो सीधी सी बात है, जो हमारा ग्रिफिन था, ठीक है, वो ट्रांसपेरेंट था, मतलब क्या, वो कपड़े पहन लेता है तो वो दिखना शुरू हो जाता है, और विदाउट कपड़े वो किसी को दिखाई नहीं देता है। आई बात समझ में? चलो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है, why Mrs Hall find the scientist eccentric, ठीक है, कि मिसेस हॉल को क्यों लगता है कि ये जो साइंटिस्ट है ना बड़ा अजीब सा है, ठीक है, ऐसा क्यों लगता है? Because he had an uncommon appearance and in spite of Mrs Hall attempt to be friendly he was responding in a cold manner. देखो क्या है बच्चे, आंसर समझना, कहता है ना कि जो ये साइंटिस्ट है ग्रिफिन है, एक तो देखने में बड़ा अजीब था, ठीक है, और मिसेस हॉल जो थी, ठीक है, ऑनर जो थी उस इन की, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली थी, लेकिन वो फ्रेंडली होना चाहती थी ग्रिफिन के साथ भी, लेकिन क्या है, ग्रिफिन हमेशा उससे रूडली बात करता था और उसे अवॉइड करता था। इसी वजह से मिसेस हॉल को लगता है कि अरे यार ये तो बड़ा अजीब सा इंसान है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री में आपसे क्या पूछा जाता है, in what way do you assess Griffin as a scientist, कि आप कैसे देखते हो कि ग्रिफिन एक साइंटिस्ट था या नहीं था। तो हमें क्या आंसर बताया जाता है, देखो कि ग्रिफिन तो एक साइंटिस्ट था। क्यों साइंटिस्ट था? क्योंकि उसने डिस्कवरी करी थी उस केमिकल की, उस मेडिसिन की जिसकी हेल्प से ह्यूमन बॉडी जो है ट्रांसपेरेंट हो सकती थी, ठीक है। लेकिन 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 ये उसकी सबसे बड़ी अचीवमेंट थी, ठीक है, लेकिन वो इसका क्या करता था, मिसयूज़ करता था अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए और लोगों को हर्ट भी करता था, लोगों को तंग भी।
करता था। आई होप कि क्लियर हो गया होगा आपको ये भी। चलिए अब हम नेक्स्ट जो चैप्टर है वो डिस्कस कर लेते हैं। हमारा नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है? The making of a scientist. Making of scientist का पहला क्वेश्चन देखो, ठीक है, क्या कहता है, what way did a book become a turning point. ठीक है, जो रिचर्ड, जो हमारे साइंटिस्ट हैं रिचर्ड ई ब्राइट, ठीक है, उन्होंने बचपन में एक बुक पढ़ी थी, ठीक है, तो वो बुक के बारे में पूछा जाता है कि वो जो बुक है वो किस तरीके से टर्निंग पॉइंट थी इनकी लाइफ में, ठीक है। ध्यान से समझना कि वो बुक का पहले तो आप नेम बता देना, क्या, the travel to monarch X, ठीक है, वो एक टर्निंग पॉइंट था इनकी लाइफ में। क्यों? क्योंकि इस बुक में उन्होंने पढ़ा था how monarch butterfly migrated to Central America, ठीक है, और इसकी वजह से उनका इंटरेस्ट किस में बन गया था, साइंस में बन गया था, और उन्होंने क्या करा, रिसर्च करना शुरू कर दिया था किनके ऊपर, मोनार्क बटरफ्लाई के ऊपर। आई बात समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आपके लिए एक होमवर्क है, ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से समझा देती हूँ, आंसर आप खुद लिखोगे, ठीक है। क्या कहता है, how one can become a scientist, a economist, a historian, ठीक है, कि कोई भी इंसान कैसे साइंटिस्ट बन सकता है, कैसे इकोनॉमिस्ट बन सकता है और कैसे हिस्टोरियन बन सकता है, ठीक है। क्या आपको क्या लगता है सिर्फ बुक्स पढ़ने से, ठीक है, कोई इंसान जो है साइंटिस्ट बन सकता है या नहीं बन सकता है? या आपको क्या लगता है ऑब्जर्वेशन, थिंकिंग और एक्सपेरिमेंट करने से कोई भी बंदा साइंटिस्ट, इकोनॉमिस्ट या हिस्टोरियन बन सकता है? तो देखो इसका आंसर मैंने नहीं लिखा है क्योंकि इस क्वेश्चन में लोगों के अलग-अलग ओपिनियन होंगे, ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन के बारे में खुद लिखोगे आंसर, ठीक है, उसके बाद देखना कि आप कितना अच्छा लिख पाते हो। आई बात समझ में? चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिए, क्या कहता है, how did Richard Ebright's mother help him. यहाँ पे स्टार लगा लो, ये क्वेश्चन ना हंड्रेड परसेंट रिपीट होगा, ठीक है ना, कि रिचर्ड की मदर का ना क्या रोल था रिचर्ड की लाइफ में, इस तरीके से क्वेश्चन आ जाए या एज इट इज़ आ जाए, how did Richard Ebright mother's help him, ठीक है, तो मदर का रोल जो है इस पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो ध्यान से समझना। क्या कहता है, रिचर्ड ई ब्राइट की मदर जो थी, ठीक है, उन्होंने रिचर्ड को काफ़ी इनकरेज करा था। अगर उसका इंटरेस्ट था साइंस में तो उन्होंने बोला ठीक है अगर तुम्हारा इंटरेस्ट है ना साइंस में तो तुम उसमें मेहनत करो, ठीक है। वो उनको लेकर जाती थी ट्रिप्स पे और उनको सारा सामान, ठीक है, चाहे वो टेलीस्कोप है, माइक्रोस्कोप है और अदर इक्विपमेंट है, सारा कुछ खरीद के भी ला कर दे दिया और उन्हें हमेशा सपोर्ट करती थी। क्योंकि रिचर्ड ई ब्राइट जो थे, ठीक है, इनका कोई फ्रेंड नहीं था और ये किसी के साथ नहीं खेलते थे, ठीक है, और इनका इंटरेस्ट बना हुआ था किसमें, कलेक्टिंग बटरफ्लाइज में, ठीक है। तो इसकी जो मदर है ना, उन्होंने बहुत हेल्प करी थी और कहीं ना कहीं जो मदर है उनका बहुत ही मेजर रोल है इनकी लाइफ में, रिचर्ड एब्राइट के लाइफ में। I hope clear.
चलिए अब हम डिस्कस कर लेते हैं द नेकलेस चैप्टर को, ठीक है। जो नेकलेस है उसमें क्या था आपको पता है, मैम फॉरेस्टर है, ठीक है, मटिल्डा है और मटिल्डा के हस्बैंड है, ठीक है। मटिल्डा कौन है भाई पता है ना, कल ही जो है सारी रिवीजन करवा के हटी हूँ पूरी बुक की। नेकलेस चैप्टर का पहला क्वेश्चन देखो क्या पूछता है, what kind a person is madam ये, और ये मैडम ये कौन है, लॉयसल। लॉयसल कोई और नहीं बल्कि मटिल्डा है, ठीक है ना। तो मटिल्डा के बारे में पूछा जाता है कि किस तरीके की वो पर्सन है and why she is always unhappy, और वो हमेशा दुखी क्यों रहती है। ध्यान से समझना, क्या कहता है कि जो मटिल्डा है या फिर आप कह सकते हो मैम लॉसल है, वो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी यंग लेडी हैं, ठीक है। लेकिन वो फैमिली में किसके पैदा हो गई हैं, क्लार्क की फैमिली में पैदा हो गई हैं, ठीक है। और उनको हमेशा ये लगता है कि मैं पैदा हुई हूँ लग्जरी के लिए, मेरी लाइफ जो है ना वो बहुत अच्छी होनी चाहिए थी। और उनकी देखो वो पैदा भी क्लार्क की फैमिली में हुई है, शादी भी उसकी क्लार्क की फैमिली में हो गई है, इसकी वजह से वो सिंपल लाइफ जीती है, इकोनॉमिकल लाइफ जीती है, मतलब क्या मिडिल क्लास फैमिली में रहती है, ठीक है। उनकी जो लग्जूरियस लाइफ है उनके पास नहीं है, इस वजह से वो हमेशा क्या है, दुखी रहती है। आई होप समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो क्या कहता है, what fresh problem was disturbing, ठीक है कि फ्रेश प्रॉब्लम कौन सा था जो इनको डिस्टर्ब कर रहा था। तो फ्रेश प्रॉब्लम क्या था कि जो ड्रेस तो उन्होंने खरीद ली, ठीक है, बट उनके पास कोई ज्वेलरी नहीं थी पहनने के लिए उस ड्रेस के साथ, और यही फ्रेश प्रॉब्लम थी किसकी, मटिल्डा की, या आप कह सकते हो माम लॉयसल की। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, ऑस्टिनेशन एंड वैनिटी, ठीक है। Most of the time lands people in trouble, Matilda is an apt example of this, ठीक है। अब देखो क्या होता है बच्चे, ये जो क्वेश्चन है इसमें ये पूछा जा रहा है कि लोग जब अपने चीज़ों से सेटिस्फाइड नहीं रहते हैं, ठीक है, लोगों को देखकर कॉपी करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसका जो रिज़ल्ट है, ठीक है, उसका रिज़ल्ट क्या होगा कि आपको ट्रबल ही होना पड़ेगा। और मटिल्डा इसकी एक बेस्ट एग्जाम्पल है। कैसे, अब आपको इस चीज़ को एक्सप्लेन करना है, ध्यान से समझना। तो मटिल्डा के बारे में क्या बताया जाता है कि मटिल्डा हमेशा ये चाहती है कि मेरी एक लग्जूरियस लाइफ होती है और मेरे पास बहुत सारा पैसा होता है। वो ऐसी ज़िंदगी, ऐसे ज़िंदगी का सपना देखती है जिसमें बहुत ज़्यादा ग्लैमर हो, ठीक है। और इसकी वजह से वो क्या करती है, एक नेकलेस जो है वो उधार पर ले आती है अपनी फ्रेंड से, ठीक है, डायमंड का नेकलेस होता है वो, और उस नेकलेस को गुम भी कर देती है, ठीक है, पार्टी में पहनकर चली जाती है और उसको गुम कर देती है। और उसकी वजह से क्या होता है, उन्हें लोन भी लेना पड़ता है और जितने उनके पास पैसे होते हैं वो भी इकट्ठा करके एक नया नेकलेस जो है वो ख़रीदना पड़ता है, ठीक है। और उसकी वजह से क्या होता है, वो और उसका जो पति है, ठीक है, दस सालों तक बहुत ज़्यादा काम करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, तब जाकर उनका जो लोन है वो क्लियर हो पाता है। तो हमेशा हमें क्या कहा जाता है कि आपके पास जो भी चीज़ है आप उसमें सेटिस्फाइड रहना सीखो, अदरवाइज़ आपकी ज़िंदगी जो है वो ख़राब हो जाएगी, समझे। चलिए अब जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारा भोली, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। भोली का पहला क्वेश्चन देखो क्या कहता है, Bholi was a neglected child. Bholi जो थी वो नेग्लेक्टेड थी चाइल्ड, कैसे बताओ क्यों? क्योंकि भोली के पास कोई न्यू क्लोथ नहीं थे, ठीक है, जो उसके बड़ी बहनों के कपड़े होते थे वो ही इसे दे दिया जाता था, कोई इसकी केयर भी नहीं करता था। जब भोली के गांव में स्कूल खुला, ठीक है, तो भोली के माँ बाप ने ये सोचा कि देखो भोली तो देखने में भी सुंदर नहीं है, ठीक है, बेवकूफ़ सी है, ठीक है, तो इसकी शादी तो होने से रही, तो इसे हम स्कूल भेज देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, वाई, ठीक है, Bholi father worried about her, ठीक है, बट ये वाई नहीं है बल्कि ये क्या है, व्हाट है, ठीक है। What made Bholi's father worried about her, कि जो भोली के फादर थे वो भोली के बारे में क्यों टेंशन में रहते थे, क्यों रहते थे? क्योंकि जो भोली थी ना तो वो सुंदर थी, ठीक है, ना ही वो इंटेलिजेंट थी, ठीक है, तो हमेशा भोली के पापा को लगता था कि मैं कैसे इसके लिए एक अच्छा लड़का ढूंढ पाऊँगा, क्योंकि ये शक्ल से भी सुंदर नहीं है, क्योंकि इसके चेहरे पे दाग है, ठीक है, और ये थोड़ी सी बेवकूफ़ भी है। क्यों? क्योंकि इसका जो मतलब जो भी ये दस महीने की थी तो ये अपने खाट पे से गिर गई थी, तो इसको चोट लग गया था और उसकी वजह से इसका ब्रेन डैमेज हो गया था। इवन जब ये बात करती थी तब भी स्टैमर करती थी, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों की वजह से जो भोली के पापा हैं वो हमेशा टेंशन में रहते थे कि अरे मुझे इसके लिए कोई अच्छा लड़का कैसे मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो है उसे देख लीजिए, ठीक है। फिर क्या कहता है, Bholi has quite a lot of apprehension about going to school, what made her feel that she was going to a much better place than her home, ठीक है। क्या कहा जाता है, क्वेश्चन समझो ध्यान से, कि भोली के माइंड में बहुत ज़्यादा बातें थी कि पता नहीं कहाँ मुझे लेकर जा रहे हैं, ठीक है, रिगार्डिंग स्कूल, ठीक है, लेकिन कैसे, ठीक है, किस तरीके से भोली को ये रियलाइज़ होता है कि जो स्कूल है ना वो उसके घर से अच्छी जगह है, ठीक है। इस चीज़ का आपने आंसर देना है, तो ध्यान से समझना। क्या कहता है, भोली फेल्ट that कि her school was a much better place than her home because she got the treatment that she had never experienced before. ऐसा उसे क्यों लगता है? क्योंकि स्कूल में जो उसको ट्रीटमेंट मिलती है, मतलब क्या, स्कूल में जिस तरीके से लोग उसके साथ बिहेव करते हैं, उसके टीचर जो इतनी ज़्यादा सपोर्टिव हैं, इतनी केयरिंग हैं, ठीक है, भोली का इतना ध्यान रखती हैं, आज तक उसने, भोली ने ऐसा कभी एक्सपीरियंस नहीं करा था, क्योंकि she is a neglected child, ठीक है, उसको घर में कोई प्यार नहीं करता था, कोई उसकी केयर नहीं करता था, इस वजह से उसे लगता है अरे यार स्कूल ही अच्छी जगह है घर से। तो I hope कि समझ आ गया होगा।
चलिए अब हम डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर कौन से चैप्टर का, the book that saved the earth. तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या कहते हैं ट्वेंटी सेंचुरी को एरा ऑफ बुक क्यों कहा जाता था? एरा ऑफ बुक क्यों कहा जाता था? क्योंकि एवरीथिंग जो है ना ए टू जेड तक हर चीज़ जो है वो बुक्स में ही मिलती थी, इस वजह से एरा ऑफ बुक्स कहा जाता है। I hope it is clear, very good. Question number two देख लीजिए, डू यू थिंक, ठीक है, do you think books are being replaced by electronic media? क्या लगता है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जो बुक्स है उसकी रिप्लेसमेंट हो सकती है? इसका आपने आंसर लिखना है और ये है आपका होमवर्क, ठीक है, और ये आपने करना है। ये मत सोचना मैम ने नहीं करवाया तो मैं नहीं करूँगा ये, क्योंकि बच्चे देखो कई लोग कहेंगे कि बुक्स जो है वो रिप्लेस नहीं कर सकते, कई लोग कहेंगे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से हम रिप्लेस कर सकते हैं, तो हर एक के अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं, तो आप इसका आंसर जरूर लिखना, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन का, क्वेश्चन नंबर थ्री देख लो, क्या कहता है, Noodle avoids to offend Think Tank but at the same time he correct his mistake, how he manage to do that, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आपने बताना है कि देखो जो नूडल था आपको पता है इंटेलिजेंट था थिंक टैंक के कंपैरिजन में, बट वो क्या था थिंक टैंक के यहाँ अभी ट्रेनी था, ठीक है, तो उसको पता होता था कि थिंक टैंक जो है वो गलती कर रहा है, तो वो इस चीज़ को जाहिर भी नहीं करता था और वो क्या करता था उसको करेक्ट भी कर देता था। उसी चीज़ को यहाँ पर हमने लिखना है। तो देखो आंसर क्या बनता है, कहता है वेन एवर, ठीक है, वेन एवर नूडल, ठीक है, जब भी नूडल को लगता था ना कि जो थिंक टैंक है उसने गलत बोला है, ठीक है, तो वो अपना जो आइडिया है उसको इस तरीके से उसके आगे प्रेजेंट करता था कि अरे ये तो कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, बस मैं तो आपको वैसे ही बोल रहा हूँ, ठीक है। और इस तरीके से वो क्या करता था, थिंक टैंक को हमेशा करेक्ट करता रहता था। I hope it is clear. आप स्क्रीनशॉट भी ले लो, आपकी हेल्प हो जाएगी। ये जो था आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन था। आई होप कि आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। मैं हमेशा की तरह एक ही बात कहूँगी, अगर तुम्हें लगे कि मेरे चैनल पर आके तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं हुआ और तुमने यहाँ से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा, अरे एक परसेंट तो सीखा होगा ना यार, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहना, मुस्कुराते रहना और अपने आसपास के एरिया को साफ़ सुथरा रखना। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी, कोरोना बढ़ रहा है तो प्लीज़ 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 अपने आप को, अपनी फैमिली को सबसे ज़्यादा संभाल के रखना। Bye bye, take care, have a good day.